जैसे बाइंग अपॉर्चुनिटी दिख रही है 275 क्वांटिटी हम यहाँ पर बाय करेंगे समवेयर अराउंड। ओके, वेट नहीं किया मैंने रिट्रेसमेंट का। ओके, 114 थोड़ा मोमेंटम करता है तो हम लोग टारगेट वगैरह लगा देते हैं। आई थिंक यहाँ से क्लियरली एक सेलर्स के लिए ट्रैप हो चुका है, ये मोमेंटम करता है तो टारगेट वगैरह भी हम लगा देते हैं। इट इज़ ऑलमोस्ट कॉस्ट के आसपास ही चल रहा है ये। सो इसका हम टारगेट एंड स्टॉप लॉस की बात करें, we have enter somewhere around 108, 108 target हम थोड़ा सा ऊपर देंगे क्योंकि मुझे लगता है कि इसको भी वो क्रॉस कर देगा। वो एक अच्छा ट्रैप हो चुका है यहाँ पर सेलर्स के लिए, तो हम टारगेट चाहिए तो यहाँ पर दे देते हैं 218 का exit limit 218 will be my target. And, uh, stop loss की बात करें तो स्टॉप लॉस हम दे सकते हैं समवेयर अराउंड, ये एंट्री हुई हमारे 108 पे, 218 का टारगेट है। स्टॉप लॉस हम दे सकते हैं 35,005 का, वो भी लगा देते हैं। एग्जिट एस एल एम ये 05, करेक्ट, 05 राइट, ये हमने वो भी लगा दिया। स्टॉप लॉस एंड टारगेट लगा दिया है। स्टे ट्यून्ड ट्रेडर्स, मैं आपको अपडेट करता हूँ जैसे मोमेंटम करता है। एंड तक देखिए तो मैं आपको पूरा एक्स्ट्रा एक्सप्लेन कर दूंगा लॉजिक। ब्रेकआउट बहुत प्यारा सा breakout, actually this was my breakout. Wait कर रहा था कि थोड़ा नीचे की तरफ मिल जाए, बट नहीं मिला। Back to back green candles बनते गए और फाइनली मैंने ये लेवल्स के आसपास ट्रेड ले लिया है। ट्रेडर्स एक बहुत अच्छा मूव आने के बाद इसने देखिए फॉल किया हुआ है। अब अगेन बैक टू पवेलियन यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। बहुत अच्छा उसने मूव किया था अपसाइड, फिर एक फॉल कर दिया। अब वो अगेन अपने कॉस्ट के आसपास आके रुक गया है। Target and stop loss are intact, उसमें कोई इशू नहीं है। करंटली ऑलमोस्ट फ्लैट के आसपास चल रहा है। कहीं ना कहीं मुझे ऐसा फील हो रहा है कि थोड़ा सा लाइक, uh, मार्केट में एंट्री करने में हमने लेट दिया है। ऊपर के लेवल्स पे उसने ब्रेकडाउन्स काफ़ी दे चुका है। अब यहाँ पर हमने बाय किया है, शायद वो थोड़ा सा वो साइडवेज की तरह बिहेव कर सकता है। तो लेट्स सी, वेट करते हैं। टारगेट एंड स्टॉप लॉस तो लगा के रखा है हमने करंटली, ऑलमोस्ट देखिए 600 के आसपास प्रॉफिट चल रहा है। स्टे ट्यून्ड ट्रेडर्स, मैं आपको अपडेट करता हूँ। ट्रेडर्स एज एक्सपेक्टेड, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि मार्केट में मोमेंटम काफ़ी हो चुकी है और अब कुछ ज़्यादा खास मोमेंटम मार्केट कर नहीं रहा है। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा अप मूव, डाउन मूव, फिर अप मूव, अब वो साइडवेज खड़ा हुआ है। ऑलमोस्ट हमने ट्रेड ली हुई है 1246, टाइम हो चुका है 1353, वन आवर के ऊपर हो चुका है। bank nifty में वन मिनट चार्ट पे बहुत ही रेयरली ऐसा देखने को मिलता है। अच्छी बात यह है कि हम अभी भी प्रॉफिट्स में खड़े हैं। अगर मार्केट यही लेवल्स के आसपास क्लोज होता है तो कोई दिक्कत की बात नहीं, we will close in profits. Let's see traders, मैं आपको अपडेट करता हूँ। Target and stop loss are intact. Traders finally up momentum 199, 198, 215 and finally यहाँ पर अचीव हो चुका है। तो सबसे पहले इसको हम कैंसिल करेंगे। ऑलमोस्ट इट टुक 1246 से लेके 1410 तक। तो बुक किया हमने thirty thousand rupees. Let's see क्या सेटअप था हमारा, किस हिसाब से हमने ट्रेड किया हुआ है। ट्रेड लिया 1246 पे, सिंपल सा ब्रेकआउट। ऐसा लगता है एक ज़माना पहले ले लिया, इतना दूर बाइंग हुआ है, इतना टाइम लग गया ट्रेड करते हुए। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, आप लोग पहले पूछो कि टेलीग्राम पे अपडेट क्यों नहीं किया। एक्चुअली मैंने ट्रेड लेने के बाद मुझे कॉल आ गया, तो मैं ऑलमोस्ट 4 से 5 मिनट हो चुके थे वो टाइम पे, और ऑलमोस्ट हम लोग ये लेवल्स के आसपास आ चुके थे। तो वो लेवल्स पे मैंने बाय किया, सेल किया, आपके लिए ज़्यादा कन्फ्यूजन क्रिएट हो, इसलिए मैंने आज सोचा कि चलो आज का दिन स्किप कर देते हैं, नेक्स्ट जब मैं ट्रेड करूँगा तो मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। ठीक है, बहुत ही सिंपल सा ब्रेकआउट था। आई थिंक ब्रेकआउट ये लेवल्स के आसपास आया था यहाँ, that was clear breakout. Okay, अब ब्रेकआउट के साथ ही, नॉर्मल ब्रेकआउट के साथ और क्या सेटअप था मेरा यहाँ पर, वो बड़े टाइम फ्रेम पे समझेंगे ट्रेडर्स। सॉरी, आवरली चार्ट नहीं, 15 मिनट्स का चार्ट देखिए। सपोर्ट सपोर्ट सपोर्ट, ओके, यहाँ सपोर्ट लिया, यहाँ सपोर्ट लिया, यहाँ सपोर्ट लिया। क्लियरली यहाँ से डायरेक्शन है कि ऊपर जा सकता है प्रोबेबिलिटी। इसने एक नीडल फॉल किया हुआ है। सपोर्ट के ऊपर कभी भी ऐसा नीडल फॉल होता है तो एक रिट्रेसमेंट ज़रूर बनती है थोड़ा, इसलिए मैंने देखी बड़ा टारगेट नहीं लगाया। टारगेट मैंने क्या प्लान किया था, जनरली यहाँ पर सबके स्टॉप लॉस पड़े होंगे जिन्होंने भी शॉर्ट किए थे, उससे एक स्टेप छोटा सा ऊपर उठाया मैंने, ऑलमोस्ट 5 या 7 पॉइंट मैंने ज़्यादा ऊपर लगाया, दैट्स इट, इससे ज़्यादा मैंने टारगेट नहीं लगाया। पॉइंट नंबर 1 क्या था, क्लियरली ब्रेकआउट छोटे टाइम फ्रेम पे, बड़े टाइम फ्रेम पे 15 मिनट के चार्ट पे यहाँ पर support support support. Third reason क्या था ट्रेडर्स, देखिए मैंने बॉटम से क्या किया, दिस वाज माय बॉटम, बॉटम से लेके टॉप तक मैंने फिबोनाची लगा दिया, सिंपल। देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, 618 पे वो क्लियरली यहाँ पर उसने बाउंस किया है और रिट्रेसमेंट वाला ये हॉट एरिया है। क्यों हॉट एरिया है? क्योंकि ये सपोर्ट है, ये सपोर्ट है, ये सपोर्ट है। तो ये तीन रीजन के हिसाब से मैंने यहाँ पर ट्रेड किया हुआ है। ऑलराइट, एक बार मैं फिर दोबारा ब्रीफली रिपीट कर देता हूँ। पहले बड़े टाइम फ्रेम पे मैंने चेक किया कि चलो इसने अच्छा खासा फॉल किया है, ये सपोर्ट हो गया, ये सपोर्ट हो गया, ये सपोर्ट हो गया। छोटे टाइम फ्रेम पे मैं गया, यहाँ पर मुझे एक ब्रेकआउट दिखा ऑलमोस्ट 46 के लेवल्स के आसपास, 43 पे ब्रेकआउट आया था। आपको पता है back to back green candle, तो मैं वेट करता हूँ। जब मैंने ट्रेड किया यहाँ पर, ये लेवल्स पे मैंने ट्रेड किया तो वो टाइम पे रेड जनरेट हो रहा था, मैंने ट्रेड लिया और फिर ऊपर और भाग गया वो। ऑलराइट, तो ये लेवल्स पे हमने बाइंग किया, छोटे टाइम फ्रेम पे बाइंग किया ब्रेकआउट देख के, बड़े टाइम फ्रेम पे सपोर्ट लेवल्स पे ब्रेक, सपोर्ट लेवल्स पे आया था। साथ में हमने फिबोनाची का यहाँ पर बॉटम टू टॉप लगाया और ये लेवल्स के आसपास सपोर्ट आया और हमने ये कंसीडर किया कि चलो 618 लेवल एक गोल्डन रेशियो है और यहाँ पर साथ में सपोर्ट भी आ रहा है। जनरली 618 लेवल्स को जैसे ही नियर बाय आता है तो मैं थोड़ा अवॉइड करता हूँ। मैंने आज इसको इसलिए कंसीडर किया क्योंकि मेरे पास मल्टीपल रीजन है, ये भी सपोर्ट लेवल है, साथ में एक फिबोनाची का सपोर्ट लेवल भी आ गया, तो उस हिसाब से मैंने इसको कंसीडर किया। और एक और इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको ऐड कर दूं, क्यों मैंने यहाँ पर सपोर्ट कंसीडर किया, जब भी ये सपोर्ट बनता है ऐसा, ये सपोर्ट सपोर्ट अगर वो नीडल टाइप, नीडल टाइप मतलब शार्प मोमेंटम के हिसाब से अगर आता है तो यहाँ पर ज़रूर बायर्स बैठे होते हैं जो ट्राई करते हैं, यहाँ तक नहीं बोल रहा हूँ मैं आपको, यहाँ ट्राई करते हैं कि थोड़ा ऊपर की तरफ पुल अप आ जाओ। वो जो ऊपर की तरफ थोड़ा मोमेंटम था वो ही मेरा एग्जैक्टली टारगेट था जो हमने यहाँ पर अचीव किया है। सो आई होप आप ये पॉइंट समझ चुके होंगे। एक अनाउंसमेंट थी, नेक्स्ट वीक मैं बाहर जा रहा हूँ, वीकेंड्स के लिए बाहर जा रहा हूँ मैं, तो मैं टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा कि मैं मंडे को निकल रहा हूँ ट्यूसडे को। टेलीग्राम पे ज्वाइन हो जाइए अगर नहीं हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है। जैसे कि कल मैंने ट्रेड नहीं किया था तो मैंने क्लियरली स्नैप डाल दिया था कि बॉस मैंने ट्रेड नहीं किया हुआ, आज का मार्केट थोड़ा साइडवेज लग रहा है तो मुझे ट्रेड नहीं करना है। तो वो मैं अपडेट जो चीज़ें हैं मैं वो टेलीग्राम पर दे देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वो ज्वाइन कर लीजिए। Thanks for watching, will see in the next video.